हेलो शुडेंट आज हम लोग क्लास 12 का माथ चैप्टर 4 डिटेविनांट्स आज हम लोग exercise 4.4 देखेंगे आज इसका हम लोग introduction देखेंगे तो चली देखते हम लोग को introduction में क्या-क्या फढ़ना है इससे पहले मैंने आपके लिए exercise 4.1, 4.2 और 4.3 मैं आपको पढ़ा चुका आपको अगर आपने उन सब वीडियो को नहीं देखेंगे तो सबसे पहले आप उन सब वीडियो को देखें फिर आप exercise 4.4 में है ताकि आपको कोई दिकत ना हो तो चली देखते हम लोग को 4.4 में क्या पढ़ना है तो हम लोग को इसमें देखना है minor और को फैक्टर ठीक है minor और हम लोग को क्या देखना है minor और हम लोग को को फैक्टर देखना है तो चली हम लोग देखते हैं इसको हम लोग कैसे solve करते हैं कैसे find करते हैं हम लोग इसको कैसे निकालते हैं तो सबसे पहले मान लीजिए मान लीजिए आपको एक determinants दिया गया है हम लोग का हम लोग को द एक्सरसाइज 1.1 का हम लोग पढ़ देते उसका मैं इंट्रोडक्षिन में बताया था आप सब को ठीक है हम लोग कैसे करते ही सब अब यहाँ पर क्या हो जाएगा आप चले हम लोग इसको आगे देखते हैं कैसे निकालेंगे हम लोग माइनर तो सबसे पहले माइनर का हम लिखते हैं आप वन वन निकालना है तो रहें तो क्या करेंगे देखे यहाँ की doctrinal दो इसको चिपाएंगे इसको चिपाएंगे स्को सिपाएंगे हम लोग को मिल रहा है देखें क्या बच्छा हम लोग पास 5 6 8 9 अब चलिए इसको multiply कर देते कितना हो जाएगा हम लोग का 5 9 जब 45 अच्छक अड़ता है यहाँ पर क्या हो जाएगा 48 माइनस 48 अब इसको solve करें कितना जाएगा माइनस 3 आ जाएगा अब 12 कैसे find करेंगे देखिए हम लोग का क्या हो जाएगा यह वाला हो जाएगा इसको चिपाएंगे क्या आ रहा है 47 47 69 69 क्या हो जाएगा हम लोग का यहाँ पर देखते हम लोग का यह कितना हो जाएगा 49 जा कितना हो जाएगा 36 और यह 42 यहाँ पर कितना जाएगा सॉल्फ करने पर हम लोग का 126 माइनस 6 आ जाएगा आप देखे क्या निकालेंगे 13 find करेंगे तो कैसे होगा देखिए यहाँ पर दिहां से देखिए 13 यानि कि इसको चिपाएंगे इसको चिपाएंग क्या बचा 4578 4578 अब चलिए इसको सॉल्फ करने पर क्या मिलेगा हम लोग कर देखे हम लोग का हो जाएगा 32 यह जाएगा 35 जलिए ठीक है सॉल्फ करेंगे तो माइनस कितना हैगा माइनस 3 आ जाएगा माइनस 3 आ जाएगा अब चलिए और एक में आपको बता देता हूँ यहाँ पर M, अगर हम लोग M 2, 1 find कैसे करेंगे M, 2, 1 तो कैसे find करेंगे चलिए देखते यहाँ पर देखे M, 2, 1 ना तो अब देखे इसको छीपाएंगे और इसको छीपाएंगे पूरा कट जाना चाहिए इधर से भी कट रहा है 4 क्या क्या बच रहा है 2, 3 2, 3, 8, 9 8, 9 इसको solve करेंगे कितना आजाएगा देखे हम लोग का 2, 9, 18 और यह कितना हाजाएगा 24 24 इसको solve करने पर कितना आजाएगा 6 आजाएगा माइनस 6 आजाएगा अगर अब हम लोग अगर M22 find कैसे करेंगे चेलिए देखते है M22 तो हम पर क्या हो जाएगा M22 तो हम लोग का 5 ए M22 देखे 2nd row 2nd column देखे यह चीपेगा यह चीपेगा यह चीपेगा यह चीपेगा देखे पूरा cross में कट जाना चीप इधर से भी कट रहा है क्या बचा 1739 क्या बचा 1739 solve करेंगे 9 आजाएगा 9 बचे 9 माइनस 7 तरी जा 21 solve करने पर कितना मिलेगा हम लोग को 11 है 11 में से 9 मैनस करेंगे कितना बचेगा 2 और यहाँ पर 1 ठीक है माइनस आजाएगा तो हम लोग इस तरीके से माइनर क्या करेंगे माइनर फाइंड करेंगे अब हम लोग का co-factor है चीप है क्या है co-factor co-factor हम लोग कैसे find करेंगे वो भी मैं आपको फटा-फट बता देता हूँ चलिए देखते हम लोग co-factor कैसे find करेंगे हम लिग देता हम है co-factor ठीक है धिहान दीजेगा इसको कैसे find करना है इसका पहले formula होता है aij equal to क्या होता है minus 1 का power i plus j और i plus j कितना हो जाएगा 1 1 1 plus 1 m i j मतलब m i j मतलब यहाँ पे भी 1 1 रखेंगे यहाँ पे भी क्या करेंगे 1 1 अगर आपको नहीं समझ मेरा तो एक बार आप रख लिए m 1 1 ठीक है equal to हम लोग का क्या हो जाएगा देखे minus 1 के power कितना हो जाएगा 2 और यहाँ पे m 1 1 कितना दिया गया minus 3 दिया गया कितना दिया गया हम लोग को कितना find कि हम लोग दो minus 3 तो यहाँ पे कितना हो जाएगा यह हम लोग का हो जाएगा minus 3 into minus 3 इसको solve करने पर क्या आगा देखे यहाँ पर आजाएगा minus 1 का square यानि कि 1 into ये minus 3 इसको multiply करेंगे तो कितना आजाएगा minus 3 आजाएगा इसका co factor कितना आगया minus 3 अब इसी परकार से अगर हम लोग A 12 confined करेंगे तो क्या आजाएगा minus 1 के power 1 plus 2 यहाँ पर M क्या हो जाएगा 12 हो जाएगा यहाँ पर क्या हो जाएगा आप देखें अब हम लोग यहाँ पर दियान से देखेंगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा minus 1 के power 3 हो जाएगा into m12 कितना दिया है mean six कितना हो जाएगा minus six हो जाएगा आप देखे minus one के power three है तो minus one रहेगा अब यहाँ पे into क्या हो जाएगा minus six अब इसको solve करने पे क्या जाएगा six आजाएगा अब इसी परकार से हम लोग a13 find करेंगे मैनas one के power और यहां पर आज़ेगा 1 plus 3, यहां पर M13 equal to कितना हो जाएगा हम लोग का देखे, minus 1 के power 1 plus 3 कितना 4, into M13, M13 कितना है, minus 3, M13 कितना है, minus 3 है, तो यहां पर minus 3, यहां पर फिर से क्या हो जाएगा, देखे हम लोग का, यह 1 आज़ेगा, into minus 3, इसको solve करेंगे, तो कितना आज़ेगा हम लोग का, minus 3, तो co-factor हम लोग इस परकार से निकालेंगे, ठेक है, हम लोग co-factor इसी परकार से निकालेंगे, अब हम लोग जब एकसार साइज solve करेंगे, तब हम लोग देखेंगे, सुष्टन वीडियो पसंद आए, तो like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और इस चैनल को subscribe कीजिए, thank you,